Hello friends, welcome to garden tips. I am Mita Bishnoi. आज मैं आपको अपने terrace पे ले चलती हूँ। सबसे ऊपर वाली छत की terrace है ये, और मेरी बहुत ख्वाहिश थी कि मैं terrace को भी कुछ सजाऊं। इतना अच्छा तो नहीं कर पाई हूँ अभी, मगर फ़िलहाल, मगर फिर भी चलिए देखिए कि कैसे पौधे यहाँ पर हो रहे हैं, क्योंकि यहाँ रोशनी और धूप की कमी नहीं रहती, तो खूब अच्छी फ्लावरिंग होती है यहाँ पर। ये जो सामने देख रहे हैं, ये ग्रो बैग में मैंने chamomile के पौधे लगाए थे और ये बीज से ग्रो किए थे और ये अच्छे बड़े-बड़े हो गए हैं। इनमें लाइट लेमन कलर और पीले रंग के फूल बहुत खूबसूरत लगते हैं और बहुत पॉलिनेटर्स ये अट्रैक्ट करते हैं, खूब भौरे आते हैं इन पे। और ये मेरे को बहुत पसंद है ये वाला प्लांट। देखिए कैसे झूम रहे हैं, हल्की सी हवा चलती है और ये एकदम झूमने, मस्ती में झूमने लगते हैं एकदम। और ये सबसे ऊपर terrace में तो वैसे भी हवा चलती है और कुछ ये पौधे काफ़ी लंबे हैं, इस वजह से भी ये काफ़ी लहराते रहते हैं। ये कुछ लाल पिंक रंग के बाकी विंटर फ्लावरिंग प्लांट्स हैं, पिटूनिया है और ये देखिए दोनों पिटूनिया थे। ये कुछ येलो कलर के क्रिजेंथेमम्स हैं, ये कलेंचू या कैलंकोई है, हाइब्रिड वैरायटी। ये देसी वाली कलेंचू है। ये देखिए इनमें बड्स आ चुके हैं। ये कोलियस हैं, ये पीले रंग की गुलदाउदी या गुले दाऊदी, ये फूलों का राजा है और ये वाकई में सबसे खूबसूरत लगता है, रोज़ है ये। युक्का का प्लांट है जिसका कलर विंटर में देखिए कैसे मोव कलर का हो गया है, बहुत प्रिटी लगता है। ये हम लोग का कोलियस की छोटे-छोटे कंटेनर्स हैं, बुशी कर रखा है इनको पिंचिंग कर करके। और ये पाम है, पाला पाम। और आगे चल के दिखाऊंगी, उस तरफ कुछ टमाटर के भी पेड़ दिखाऊंगी मैं। ये chamomile है, इसकी चाय भी बनती है और बहुत मेडिसिनल वैल्यू है इस प्लांट की। पीछे हॉलीहॉक्स हैं और ये सिनेरेरिया खूब फ्लावरिंग हो रहा है, इनमें देखिए बड्स आ चुके हैं। अब आगे कुछ रेननकुलस के पौधे हैं, कुछ पिटूनियाज हैं। रेननकुलस तो बहुत सारे हैं। और ये देखिए कितने बढ़िया पौधे हो रहे हैं, ये लार्कस्पर के हैं। और ये हम लोग का फेवरेट था वॉन्डरिंग जू, ये तो जहाँ आ जाए वहाँ कलर आता है। ये देखिए यहाँ से रोशनी आती है, यहाँ से सूरज डूबता है। लार्कस्पर बस अब खिलने वाले हैं, इनमें बड्स आ चुकी हैं। इनकी लीव्स भी बहुत खूबसूरत लगती हैं, इतनी डेलिकेट। ये देखिए, ये टमाटर के पौधे मैं बता रही थी, इनमें इतनी फ्लावरिंग हुई है, ढेरों ढेर फूल आए हुए हैं। और पॉलिनेटर्स जो उधर आते हैं chamomile में, chamomile भी कई बार कहते हैं, वो यहाँ पर भी आ जाते हैं और पॉलिनेशन करते हैं। तो टमाटर भी सेट हो गए हैं कुछ। और ये इनका ट्रेलिस है, ट्रेलिस में बहुत अच्छे से ग्रो करते हैं। दो ट्रेलिस एक कंटेनर में लगाए हुए हैं। ये कुछ प्लांट्स हैं कलंचू या कैलंकोई की देसी वैरायटी है, सब में फूल खिलने वाले। और इनकी लीव्स देखिए लाल रंग की हो रही हैं, धूप में रखा हुआ था मैंने। अगर आपको ग्रीन पसंद है लीव्स का कलर तो आप शेड में रखें, वरना आप इनको खूब धूप में रखें। और फूल भी लाल रंग के होंगे और इनकी पत्तियां भी लाल रंग की। और जब फूल आते हैं पूरे खिलते हैं सुरख लाल रंग के, तो बहुत खूबसूरत लगते हैं। वो भी मैं ज़रूर आपके साथ शेयर करूँगी।